हम बात कर रहे हैं TATA POWER की। आज के दिन की बात करें तो तीन परसेंट तक के अपसाइड के साथ स्टॉक में ट्रेडिंग होते हुए नज़र आ रही है। हम देख सकते हैं स्टॉक जो है three ninety nine point seventy पैसे पर फिलहाल हमको ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। इससे पहले वीडियोस में हमने लगातार डिस्कस किया है कि TATA POWER में हमको 400 तक के भी लेवल देखने के लिए मिल सकते हैं और हम देख सकते हैं स्टॉक ने आज हमको 402 तक के लेवल दिखाए है। 402 के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि 400 का लेवल तगड़ा और इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, इसके आसपास थोड़ा फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना ठीक रहेगा, ऐसा हमने डिस्कस किया था। और हमने कहा था कि स्टॉक एक ही रेंज में सस्टेन हो रहा है, बड़ी गिरावट देखने के लिए नहीं मिल रही। स्टॉक लगातार 384 के लेवल पर हमको सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है, इसको ब्रेकडाउन नहीं कर रहा है। और जब यहाँ से 384 के लेवल से बाउंस बैक हुआ था और गिरावट आई थी तो इस लो को भी आपने ब्रेकडाउन नहीं किया था, इसके ऊपर से ही बाउंस बैक हुआ। तो उस अकॉर्डिंग हमने कहा था क्या भैया इसका हाई वो ब्रेकआउट होता हुआ नज़र आ सकता है। और हमने देखा आज की डेट में इस हाई को ब्रेकआउट देके हमको 400 तक के भी टारगेट देखने के लिए मिले। 402 का आज के डेट में हमको हाई देखने के लिए मिला है। इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है 400 का लेवल, 400 का लेवल। अब बात करते हैं हम सपोर्ट लेवल की, इमीडिएट सपोर्ट की। तो जहां स्टॉक ने इससे पहले रिजेक्शन फेस किया था 396 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट 392, 393 का लेवल। और स्टॉक जब तक इस लो के ऊपर यानी 380 के ऊपर है तब तक बड़ी गिरावट नज़र आना मुश्किल है। तगड़े और इम्पोर्टेंट सपोर्ट का रोल प्ले करेगा 380 का लेवल, जिसके ब्रेकआउट के बाद हमको लगातार तेज़ी देखने के लिए मिली थी। अगर स्टॉक ऊपर की ओर ही सस्टेन होता है, बड़ी गिरावट देखने के लिए नहीं मिलती, यहाँ से स्टॉक इस सपोर्ट के ऊपर ही सस्टेन हो जाता है तो आने वाले दिनों में इसका ये जो हाई है वो भी ब्रेकआउट होता हुआ नज़र आ सकता है 400 का लेवल। फिर नेक्स्ट टारगेट बनेगा 404 का लेवल। इसके ब्रेकआउट के बाद 410, 410 और 410 के लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो 420 तक के भी लेवल TATA POWER में हमको शॉर्ट टर्म में ही देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।